So good morning and welcome to my channel Unite for Knowledge. Our today's topic is how do plants absorb water and long distance transport of water. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं long distance transport of water. We are continuing the chapter number eleventh of class eleventh. Start करते हैं हम long distance transport of water. तो अगर मैं बात करूं सिंपल डिफ्यूजन की, तो अगर मुझे छोटे से डिस्टेंस पे कोई चीज़ भेजनी थी तो मैंने क्या किया था, स्मॉल सिंपल डिफ्यूजन की थी मूवमेंट हमने देखा था, ट्रांसपोर्ट देख लिया है हमने फर्स्ट वीडियो लेक्चर में। हमने सिर्फ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की ही बात की है, अगर आपने नहीं देखा है तो अभी जा कर के देखें, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। अगर मैं बात करूं स्मॉल डिस्टेंस की तो हम डिफ्यूजन फॉलो कर रहे थे, बट अगर मैं बात करूं एक पेड़ की, एक प्लांट की, तो प्लांट जो है बहुत बड़ा है, उसमें हम सिर्फ डिफ्यूजन से पानी नहीं ट्रांसपोर्ट कर सकते, राइट। तो अगर मुझे वाटर ट्रांसपोर्ट करना है from the roots till the upper part of the plant, तो क्या ये सिर्फ डिफ्यूजन से पॉसिबल है? नहीं। अगर मैं बात करूं डिफ्यूजन की तो 50 माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर समझ रहे हैं, 50 into ten to the power minus six metre, इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए 2.5 सेकेंड लगता है थ्रू डिफ्यूजन। ढाई सेकेंड में सिर्फ इतना डिस्टेंस कवर हो पाता है। तो अगर मुझे रूट से लेकर पूरा upper part of the plant तक कोई चीज़ ट्रांसपोर्ट करनी है तो क्या डिफ्यूजन से पॉसिबल है? नो। तो क्या किया जाए? Now we are going to study about translocation, जिसमें हम बात करेंगे मास फ्लो या फिर बल्क फ्लो की, जिसमें हम बल्क फ्लो की बात करने वाले हैं, मास फ्लो की बात करने वाले हैं। यानी कि हमारा वाटर डिफ्यूजन के थ्रू ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकता, तो हमें एक ऐसा तरीका अपनाना पड़ेगा जिसमें मास में, बल्क में वाटर ट्रांसपोर्ट हो through the vascular bundle known as xylem. तो जाइलम की हम हेल्प लेने वाले हैं, right. So the bulk movement of the substances through the conducting vascular tissue xylem is called translocation. We are going to study about translocation. How do plants absorb water? तो start करते हैं। How do plants absorb water? सबसे पहली बात, हमारे पास रूट्स प्रेजेंट है। कोई भी प्लांट रूट से ही पानी को एब्जॉर्ब करता है, तभी तो हम पानी मिट्टी में डालते हैं, ना कि ऐसे लीव्स पे पानी छिड़कते हैं। पानी लीव्स से थोड़ी ना प्लांट एब्जॉर्ब कर रहा है, प्लांट तो रूट से एब्जॉर्ब कर रहा है, राइट। तो रूट से एब्जॉर्ब कर रहा है, इसीलिए हम पानी को सॉइल में डालते हैं रूट्स के पास।
right. Plus the roots have small structures known as root hair which increase the surface area for absorption and of water. और root hair are the thin walled slender extension of root epidermal cells. जो रूट के एपिडर्मल सेल्स हैं उन्हीं की स्लेंडर एक्सटेंशन होती है रूट हेयर, और इसी से वाटर एब्जॉर्ब होता है with increased surface area, with increased surface area. तो अगर मैं बात करूं this water is purely uptaken, uptake जो हो रहा है it is purely by diffusion. Diffusion जो हुआ है अपटेक में ही हुआ है, रूट हेयर ने एब्जॉर्ब कर लिया थ्रू डिफ्यूजन, इसके आगे आगे कोई डिफ्यूजन नहीं चलने वाला, राइट, इसके आगे कोई डिफ्यूजन नहीं चलने वाला। इसके आगे टू डिस्टिंक्ट पाथवेज यूज होते हैं for the further transport of water which are we are going to study, that are apoplast pathway and symplast pathway. Let me show you. Here we can see both the pathways. अगर मैं बात करूं ये एपिडर्मिस सेल्स हैं, एपिडर्मिस सेल्स से ही बाहर रूट हेयर निकलते हैं, रूट हेयर में डिफ्यूजन के थ्रू वाटर एब्जॉर्ब हो गया, अभी रूट हेयर में आ चुका है। अब नेक्स्ट जो है एपिडर्मिस सेल्स में जाएगा, एपिडर्मिस के आगे हमारी कॉर्टेक्स की लेयर होती है, उसके आगे एंडोडर्मिस, उसके आगे पेरिसाइकल की लेयर होती है। तो अगर मैं बात करूं the two pathways which we are following, symplast pathway and apoplast pathway, अगर हम देखेंगे तो सिम्प्लास्ट जो है लाइटर कलर में दिख रहा है और एपोप्लास्ट जो है डार्क कलर में हमें शो हो रहा है, राइट। ये डार्क कलर जो है एपोप्लास्ट पाथवे शो कर रहा है और जो ये लाइट कलर है अंदर का वो सिम्प्लास्ट पाथवे शो कर रहा है। तो स्टार्ट करते हैं, जो वाटर एब्जॉर्ब होता है वो दोनों तरफ से एब्जॉर्ब होता है, यानी कि सिम्प्लास्ट पाथवे को भी फॉलो करता है और एपोप्लास्ट पाथवे को भी फॉलो करता है। प्लस अगर मैं बात करूं एपोप्लास्टिक मूवमेंट्स तो वो कहाँ कहाँ से हो रही है, ये तो सेल का इनर पार्ट हो गया और ये क्या हो गया इंटरसेल्यूलर स्पेस और सेल वॉल के बीच का space, between the cell wall and the intercellular space. जो ये बाहर का स्पेस दिख रहा है ये यहाँ से एपोप्लास्ट पाथवे चल रहा है और अंदर सेल के अंदर से सिम्प्लास्ट पाथवे चल रहा है। प्लस जो हम दो सेल्स के बीच में एक कनेक्शन देख रहे हैं इसको हम प्लाज्मोडिस्मेटा कहते हैं। The connection between the two cells is known as plasmodesmata. इसके थ्रू ये प्लाज्मोडिस्मेटा, इसके थ्रू दो सेल्स के बीच में कनेक्शन बनता है। तो अगर मैं वाटर ट्रांसपोर्ट की बात करूं तो स्टार्ट हुआ एपोप्लास्ट पाथवे से भी जा रहा है, सिम्प्लास्ट पाथवे से भी जा रहा है। अगर हम एपोप्लास्ट पाथवे देखेंगे तो ये इस तरीके से फॉलो होता है, राइट, और यहाँ से भी इस तरीके से फॉलो होता है। Now if we can see epidermis cross हुआ, कॉर्टेक्स क्रॉस हुआ, both symplast and path, uh, pla-, symplast pathway and apoplast pathway are working here. अभी क्या होगा, in the endodermis layer we are having an extra layer which is Casparian strip. जो ये कैस्पेरियन स्ट्रिप होती है ये थ्रू द सेल वॉल निकलती है।
राइट। तो ये कैस्पेरियन स्ट्रिप जो है पास हो रही है थ्रू द सेल वॉल। तो ये सेल वॉल के थ्रू जो कैस्पेरियन स्ट्रिप पास हो रही है ये वाटर की मूवमेंट को अलाउ नहीं करती। अब ये पानी को आगे जाने नहीं देगी तो एपोप्लास्ट पाथवे यहाँ से कंटिन्यू नहीं हो पाएगा, राइट। तो एपोप्लास्ट पाथवे सिम्प्लास्ट पाथवे में मिल जाता है, राइट। यानी कि यहाँ पर एपोप्लास्ट पाथवे खत्म हो जाता है और वो सिम्प्लास्ट पाथवे में ही वाटर को ट्रांसफर कर देता है, यानी कि इसके आगे से सिर्फ सिम्प्लास्ट पाथवे ही जाएगा। यहाँ से सिम्प्लास्ट पाथवे जाएगा पेरिसाइकिल के थ्रू, देन पेरिसाइकिल के आगे द जाइलम, जो हमारा मेन टिश्यू है, वैस्कुलर बंडल है, जो वाटर को ट्रांसपोर्ट कर रहा है, मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट कर रहा है। वाटर और मिनरल्स साथ में ही आते हैं, मिनरल्स की अभी बात कर लेंगे, वाटर की हमने कर ली, ठीक है। तो जाइलम को वाटर दे दिया जाता है एंड जाइलम आगे वाटर को ट्रांसपोर्ट कर देता है। अगर मैं इसी को सेल्स की फॉर्म में दिखाऊं, here we are having symplast and apoplast pathway for water and ion absorption and movement in roots. तो अगर मैं यहाँ बात करूँ तो ये रूट हेयर निकल रहा है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एपोप्लास्ट पाथवे की, तो एपोप्लास्ट पाथवे इंटरसेल्यूलर स्पेस और सेल वॉल से होता हुआ जा रहा था। तो अगर हम इस पर्पल लाइन को फॉलो करते हैं तो ये कैसे जा रही है, through the intercellular space and cell walls, right. यहाँ पर कैस्पेरियन स्ट्रिप है, अगर हम देखेंगे यहाँ पर कैस्पेरियन स्ट्रिप है, तो कैस्पेरियन स्ट्रिप से पहले ये सिम्प्लास्ट पाथवे को ज्वाइन कर लेती है, it joins the symplast pathway, right. And symplast pathway की अगर मैं बात करूं तो ये तो सीधा बीच से आता है, मिडल ऑफ द सेल्स से चलता है सारा, मिडल ऑफ द सेल्स से सुबेरिन को, सॉरी कैस्पेरियन स्ट्रिप को भी ये पास कर लेता है और ये जो हमारे जाइलम बंडल्स दिख रहे हैं इनको ज्वाइन कर लेता है। जाइलम के थ्रू पूरे प्लांट में वाटर जो है ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, सही है। नाउ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनके पास कुछ स्पेशल चीज़ होती है, that is some additional association जो उन्हें हेल्प करती है for the absorption of water and minerals. यानी कि कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिसके पास वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने के लिए कुछ स्पेशल एसोसिएशन है, स्पेशल चीज़ है जो उसे हेल्प कर रही है वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए, and that is known as mycorrhiza. What is mycorrhiza? Mycorrhiza is the symbiotic relationship जो किसके साथ होती है, रूट्स ऑफ हायर प्लांट्स। यानी कि जो कुछ हायर प्लांट्स हैं, हायर प्लांट्स में कौन आ गए, एंजियोस्पर्म्स आ गए हमारे, उसकी रूट्स के साथ एक फंगस, फंगल एसोसिएशन है, जो फंगस है इसकी रूट्स के अंदर रहेगी, प्लस इसका सरफेस एरिया इंक्रीज कर देगी for the absorption of water and minerals, जो उसे वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करके लाके देगी। प्लस These fungus have nitrogen containing compounds, ठीक है। तो यहाँ पर ये मिनरल और वाटर रूट को लाके दे रही है, रूट को लाके दिया, बदले में क्या सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोला ना हमने, सिम्बायोटिक जिसमें दोनों को एक दूसरे से फायदा हो। इसने तो सरफेस एरिया बढ़ा दिया, जो यहाँ पर फंगस रह रही है हायर प्लांट की रूट में, इसने इसका सरफेस एरिया बढ़ा दिया for absorption of water and minerals, but in return ये इसको खाना देगा फंगस को, राइट। तभी तो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बोला जाएगा। Nice. Now let us come to the next topic which is water movement up a plant. यानी कि अगर मैं बात करूं रूट्स की, तो रूट्स नीचे होती हैं और बाकी का जो शूट वाला पार्ट होता है वो ऊपर की तरफ है। तो मेन बात ये है कि ग्रेविटेशन के अगेंस्ट जो है वाटर को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है अपर डायरेक्शन में। तो how this happens, तो इसके लिए हमारे पास दो बातें हो सकती हैं, या तो कोई नीचे से पुश कर दे, भाई पानी को या तो कोई नीचे से पुश कर दे, प्रेशर लगा दे, या फिर पानी को ऊपर से कोई खींच ले, पुल कर ले। दो ही बातें हो सकती हैं, या तो कोई धक्का लगा दे या तो कोई खींच ले। तो इसी के बारे में अगर मैं बात करूं तो हमारे पास दो फिनोमिनन है for the water movement up a plant. First is root pressure, जो ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करती है वाटर मूवमेंट के लिए, and the second is transpirational pull, जो ट्रांसपीरेशन की वजह से क्रिएट होता है, एक पुल क्रिएट होता है which is transpirational pull which constitute to the water movement up a plant. Mostly यही जो है कॉन्स्टिट्यूट करता है, यही जो है कंट्रीब्यूट कर रहा है एक तरीके से। तो स्टार्ट करते हैं with root pressure. So first of all let us talk about root pressure. Root pressure की हम लोग बात कर रहे हैं, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ जाइलम होगा, राइट, उससे पहले कुछ सेल्स होते हैं जो हमने पढ़े हैं, epidermis, cortex, endodermis, pericycle. First of all अगर मैं मिनरल्स की बात करूं तो मिनरल्स की कॉन्सेंट्रेशन इन द प्लांट ज़्यादा होती है और सॉइल में कम होती है। इसीलिए मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए एक्टिव ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल होता है, यानी कि एटीपी का यूज़ होता है, यानी कि एनर्जी खर्च करके lower concentration of the minerals to the low higher concentration of the minerals तक मिनरल का ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, राइट। भले ही प्लांट में मिनरल की कंसंट्रेशन ज़्यादा है as compare to the soil, but plant को चाहिए तो है ना मिनरल्स, प्लांट को मिनरल्स तो चाहिए, तो जो ये ट्रांसपोर्ट होगा ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा। प्लस इसी को ध्यान में रखते हुए अगर मैं वाटर की बात करूं, यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिनरल्स कम है, यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिनरल्स ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पर वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी बाहर सॉइल में और रूट के अंदर वाटर की कंसंट्रेशन कम रहेगी। तो लगा दो भाई डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या कहता है? From the higher concentration to lower concentration, osmosis इसी तरीके से जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर डिफ्यूजन की मदद से एब्जॉर्ब हो जाएगा वाटर का मॉलिक्यूल या वाटर के मॉलिक्यूल्स। अब अगर मैं बात करूँ, ये जाइलम है, जाइलम में वाटर मॉलिक्यूल लगे हुए हैं एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक लाइन में। अगर मैं यहाँ से एक वाटर मॉलिक्यूल को एंटर कराऊं, अब water molecule will enter and वो क्या करेगा, एक छोटा सा प्रेशर क्रिएट करेगा, छोटा सा पुश क्रिएट करेगा, which will push all the molecules. सही है, हाँ इतना ज़्यादा नहीं होगा, बट मैंने कहा ना रूट प्रेशर जो है कम ही कॉन्स्टिट्यूट करता है, कम ही कंट्रीब्यूट करता है, तो ये थोड़ा सा प्रेशर जो है क्रिएट करेगा, जिसकी वजह से सब आगे की तरफ बढ़ जाएँगे, सारे मॉलिक्यूल्स आगे की तरफ बढ़ जाएँगे। अगर मैं इसकी बात करूँ रूट प्रेशर की, तो ये ऑब्जर्व किया जा सकता है at the time of night and early morning, जब इवेपोरेशन नहीं हो रही होती। इवेपोरेशन का रेट कम होता है ना, यहाँ पर ठंडक ज़्यादा है नाइट में और अर्ली मॉर्निंग में, तो at the point of leaf blades यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल्स नज़र आते हैं सुबह सुबह या रात को। तो जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं कहाँ से आए हैं? यही जो पुश लगा था ना, ये वाटर मॉलिक्यूल आगे की तरफ बढ़े और बाहर की तरफ भी निकलेंगे फिर। Such water loss in its liquid phase is known as guttation. Such water loss is known as guttation. This root pressure constitute या contribute only some amount of या some part of water movement up a plant. ठीक है, बाकी का जो कंट्रीब्यूट कर रहा है वो है ट्रांसपीरेशनल पुल। तो ट्रांसपीरेशनल पुल की हम अच्छे से बात कर लेते हैं। If this is the xylem, this is the stem, this is the leaf. What is transpiration? Transpiration is the loss of excess water from the stomata of leaves. जो भी एक्सेस वाटर, एक्स्ट्रा वाटर होता है थ्रू द स्टोमेटा बाहर निकाल दिया जाता है। अगर मैं बात करूं, जितना भी पानी एब्जॉर्ब हुआ है उसका सिर्फ वन परसेंट फोटोसिंथेसिस में यूज होता है, बाकी का नाइन्टी नाइन परसेंट जो है ट्रांसपीरेशन में लॉस हो जाता है। ओके, तो ट्रांसपीरेशन में वाटर लॉस हो रहा है। अभी क्या होगा, यहाँ पर अगर एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर लॉस होता है, बाकी के पीछे जो है लाइन में लगे हुए सारे मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, राइट।
According to cohesion, tension, transpiration pull, ये एक थ्योरी है जो ये सजेस्ट कर रही है कि ट्रांसपीरेशनल पुल की वजह से वाटर ऊपर जा रहा है। कैसे? कोहेजन मतलब होता है वाटर के दो मॉलिक्यूल्स के बीच में आपस में अट्रैक्शन। टेंशन का मतलब क्या है? वाटर टेंशन या सरफेस टेंशन की अगर मैं बात करूं तो सरफेस टेंशन जो भी बात करूं मैं वो कहता है water molecules are attracted to each other in the liquid phase more than in gaseous phase. तो अभी इसमें अट्रैक्शन ज़्यादा रहेगा because they are in liquid phase, सही है। ट्रांसपीरेशनल पुल का मतलब क्या है? जैसे ही यहाँ पर एक ट्रांसपीरेशन हुआ, एक वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकला तो सारे के सारे आगे की तरफ खिंच गए। क्यों खींचे? क्योंकि कोहेजन लग रही है, टेंशन लग रही है, सरफेस टेंशन है। अट्रैक्शन की वजह से एक मॉलिक्यूल बाहर निकला तो बाकी के सब के सब आपस में अट्रैक्ट होते होते ये इससे अट्रैक्ट हो गए, इससे अट्रैक्ट हो गए, इससे अट्रैक्ट हो गए, ये इससे, ये इससे, ये इससे, सारे के सारे आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। कोई एक रूम है, उसमें कोई एक काम चल रहा है, उसके बाहर एक लाइन लगी हुई है बहुत लंबी। अगर इस गेट से एक पर्सन अंदर की तरफ जाएगा, रूम के अंदर जाएगा, तो बाकी की पूरी लाइन आगे की तरफ बढ़ेगी ना। तो इसी तरीके से ट्रांसपीरेशनल पुल भी काम करता है। प्लस अगर मैं ट्रांसपीरेशन की बात करूं अलग से, स्टोमेटा का स्ट्रक्चर कैसा होता है, कैसे ट्रांसपीरेशन होती है, opening and closing of stomata, this we are going to study in the next video lecture. The transpiration, opening and closing of stomata, uptake of transport of minerals, minerals का अपटेक कैसे हो रहा है, and translocation of the mineral ions. This we are going to cover up in the next lecture. So this was all about today's lecture. If you like the video, please like, comment, share and subscribe. Thank you.